हेलो बच्चो, आज की इस वीडियो में मैं लेकर कि आया हूँ आप लोगों के लिए Topers बच्चे की Answer Seat आज की वीडियो का topic भी है Topers Answer Seat Analysis दिखी कई बार किया होता है? हम लोग ये सोच लेते हैं कि exam seat को भर देने से हमारे बहुत सारे number आजाएंगे लेकिन ऐसा नहीं है हमें questions का answer उतना ही बताना होता है जितना की हमें question में पूछा गया है इस वीडियो में हम यही देखेंगे कि पिछले साल वो बच्चे जिनके number 56 में से 56 आये है उन बच्चों ने क्या कुछ ऐसा अलग किया होगा जो बाकी बच्चों ने नहीं किया है तो इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखेगा physics के paper को आपको attempt कैसे करना है हाँ जी देखे इस बच्चों ने सबसे पहले यहाँ पर लिखा है question first यह आपके पास column रहता है जिसमें है परिक्षक द्वारा प्रदत अंक आपको यहाँ पर question first लिखने के बजाए आपको यहाँ पर लिखना है question first इस जगह पर ताकि examiner जो है आपको यह marks जो है वो यहाँ पर दे सके इधर वाली side में प्रशन संक्या आपको इधर ही लगानी है लगाने का तरीका जो है वो कुछ यह रहेगा यहाँ पर इस तरीके से question first इस तरीके से आप लगा दीजेगा यहाँ पर आपके पास है पहले प्रशन में आपको बहुत सारे options वाले questions मिलते हैं कुल मिला करके 16 प्रशन मिलेंगे अब इनको यहाँ पर इस तरीके से एक नमबर लगाना है यह एक नमबर है वो आपको इस line से इधर ही लगाना है इस वाली side के अंदर आपको नहीं लगाना है फिर देखे बच्चे ने लिखा कैसे है पहले प्रशन का उत्तर होगा जैसे कि A तो इसने option भी लिखा है और साथ में यहाँ पर क्या लिखा है वो option जो paper के अंदर दिया हुआ है ताकि examiner चेक करते टाइम बिल्कुल भी परिशान नहीं हो कि A option है कौन सा आप लोग examiner को जितना कम परिशान करोके उतना आफी का फाइदा है जैसे कि दूसरा प्रशन है यहाँ पर दो number लगाया इसका B लिखा और लिखा V नियत है यही सबसे अच्छा तरीका है और proper एक gap maintain किया है जैसे कि यह पहली line है तो पहला जो उत्तर है इसके वादने एक line छोड़ करके दूसरा लिखा है आप लोग दो line भी छोड़ सकते हो लेकिन कम से कम एक line तो छोड़ नहीं है ताकि चेक करने वाले को सारे जो उत्तर है वो अलग-अलग नजार आई कि पहले का A है दूसरे का B है तीसरे का C है और C के अंदर है कौन सा वो भी यहाँ पर लिखा हुआ हो ताकि examiner चेक करते टाइम बिल्कुल भी परिशान नहीं हो देखिए जितने भी उत्तर है आप उनको देख लीजी examiner ने यहाँ वाले option पर टिक करने के बजाए इधर वाले के उपर टिक किया है क्योंकि examiner को पता है कि चोथे प्रशन का उत्तर यही होने वाला है अगर आपने यह लिखा है तो आपका सही जाएगा कई बार क्या होता है कि अपन उत्तर तो सही निकाल लेते हैं लेकिन यह option भरते टाइम गलत भी कर देते हैं अगर दोनों लिखे हैं तो आपको यह benefit भी मिलेगा अगर यह आपका सही है इदर थोड़ा बहुत गलत भी हो गया है तो examiner का इतना ज़्यादा ध्यान नहीं जाएगा पहला प्रशन करने का तरीका यह है सर proper gap maintain करके अच्छे तरीके से किया है अब देखिए यहां पर देखने वाली बात यह है कि बच्चे के पास कुछ 4-5 लाइन बच गई थी तो बच्चे ने यहां पर दूसरा प्रशन स्टार्ट नहीं किया है वो नए पेज से गया है अगर 5-6 लाइने हैं तो कोई दिकत नहीं है दूसरा प्रशन है आप नई लाइन से नई page से start कीजिए, यहां उसमें start किया है दूसरा प्रशन, फिर से दूसरे प्रशन में भी आपको क्या है, रिकत स्थान है, उसमें भी आपको क्या मिलेंगे सर, काफी सारी questions मिलेंगे, यह पिछले साल के सेट है, जिसमें 4 ही प्रशन मिले थे, सही तरीका क्या है, यह है सर, और पूरा ऐसे question नहीं लिखा है, कि बीच में रिकत स्थान लिख दिया है, बाकी आगे वाली line ने भी लिखी है, सारी line नहीं लिखी, सिर्फ जो रिकत स्थान के अंदर आने वाला जो space है उसी को fill किया है, cyclotron लिखा है, examiner ने इसको सही कर दिया, यहां पर प्रेरन गुना है, सिर्फ वहीं यहां पर mention करेंगे, ताकि examiner का द्यान direct इस उत्तर पर जाए, वो पूरी line लिखी होगी, तो examiner को डूंडना पड़ेगा, कि आपने उत्तर वाली जगे कहां लिखी है, हर एक उत्तर लिखते समय बीच में proper gap दिया है, proper line ने छोड़ी गई है, यह सबसे होंगे ज्यादा तर, एक नंबर वाले हैं, तो अब कोई numerical है, यहां पर पहले तो उसने लगा है, एक नंबर, numerical है तो जो दे रखा है, वो पहले mention किया है, दिया गया है, कि प्रयोग में आवेशित मून पर आवेश कितना है, पूरा लिखा है, एक electron पर आवेश कितना हो जा जाए, इसने यहां पर यह बताया है कि उत्तर में जो चार है, वो electron है, बहुत अच्छा तरीका है, हर एक देखिए, लाइन के बीच में numerical अगर कर रहे हो, तो हर एक लाइन के बीच में एक लाइन खाली चोड़ी गई है, देखिए, यहां पर यह लाइन खाली है, यहां पर एक लाइन के अंदर दूसरी लाइन गुसा देना, ऐसे वाली गलतियां बिल्कुल मत करना, फिर चलते हैं हम दूसरे पर, इसने तीसरे प्रशन का ही दूसरा यहां पर mention किया है, पूरा एक दम, ठीक है, पहले यहां पर थेरी लिखी है, थेरी के बाद में देखिए, एक ल यहां पर छोटी-छोटी इसने गलतियां की है, आपको यह गलतियां भी नहीं करनी है, तीसरा प्रशन है, अर्द चालकों की प्रतिरोधता टाप बढ़ाने से क्या प्रभाव पड़ता है, तो घटी है, फॉर्मला लिखा है पूरा, फिर विश्रान्तिकाल तक को explain किया है, कि जब N का मान पहले से कम हो जाएगा, तो विश्रान्तिकाल का प्रभाव नगन्या होता है, प्रॉपर एकदम, जो भी फॉर्मला आया है, देखिए, उसको एक कोस्टक में बंद किया है, बहुत अच्छा तरीका है यह, फिर यहां पर येक्चन में गलतियां क्या हुई है इधर लिख दिया गया था पहले उत्तर, यहां पर उत्तर नहीं लिखना चाहिए, प्रशन की जो संक्या है, वो इधर ही लिखनी चाहिए, बड़ा जो प्रशन है, जैसे अगर कोई तीसरा प्रशन है, वो यहां लिखी, अगर तीसरी का पहला पार्ट है, तो वो इस इस तरीके से आपको करना है, यह देखिए, डाइग्राम कितना शानदार है, एक दम दिशाएं यहां पर दिखाई हुई है, किधर की तरफ आ रहे हैं, किधर से जा रहे हैं, सब कुछ इस तरीके से, फॉर्मला आया है, तो फॉर्मले को यहां पर एक बड़े ब्रेकेट के आपतन कोन के बीच में ग्राफ डू करना है, सबसे पहली चीज़ जो महतोपुर्ण है, वो है सर, यह जो आप ग्राफ बनाते होना यहां पर, यहां पर जो आप ग्राफ बना रहे हो यह वाला, तो सर, इस ग्राफ में यहां पर एरो लगाना बिल्कुल ना भूले दोनों सा तो graph बनाते हैं दिशा ये arrow और ये नाम लिखना बिल्कुल नहीं बोलना है यहां देखे डाइगराम है बहुत अच्छा डाइगराम बनाया है पूरा एकदम संधारितर की दोनों प्लेटे बनाई गई है किन प्लेटों पर ये पहली प्लेट है ये दूसरी प्लेट है एक पर माइनस चार्ज एक पर प्लस चार्ज विद्दु चितर की दिशाएं दर्शाई गई है बहुत अच्छे से मेंटेन किया है ठीक है देखे पूरा एकदम थेवरी आई है चितरा नुसर ऐसे शब्दों का प्रयोग करना वहत अच्छा रहता है ठीक है दिया है चितरा नुसर इसलिए पूरा एकदम पहले बताया है कि दूरी प्रतक करंदूरी कितनी है धारिता कितनी है, माना प्लेटों पर आवेश क्यू है, फिर चितरा नुसार, थोड़ी थियरी लिखी है, डेरिवेशन को बिल्कुल लाइने छोड़ छोड़ करके लिखा है, ताकि एक एक लाइन क्लियर हो, लास्ट तक, यही तरीका आपको अपनाना है, देखें, यहां एक दम ध्यान से लिख रखा है उत्तर को, एक्जामीनर का ध्यान बहुत अच्छे से आपकी कोपी पर जाएगा, एक जो बहुत इंपोर्टेंट चीज होती है, वो होती है आपकी राइटिंग, अगर आपकी राइटिंग अच्छी है, तो यह आप लोगों के लिए एक लिखते गए, अगर बाइचांस बीच में यहाँ पर कोई मिस्टिक भी हो गई है तो भी एक्जामीनर इतना ध्यान नहीं देगा, क्यों नहीं देगा, एक्जामीनर का इस कॉपी के अंदर एक फील बन चुका है, वो एक फील ऐसा आचुका है कि यह बच्चा सही तो लिख अब आप कहोगे सर कुछ बत्तों की राइटिंग तो अच्छी नहीं होती है, फिर वो क्या करेंगे, गवराने वाली बात नहीं है, देखी एक डिसेंट राइटिंग में आपको लिखना है, जो आपकी प्रॉपर राइटिंग है, बस थोड़ा एक्जामीनर को ध्यान में आता रहे कि आपने लिखा गया है, थोड़ा बहुत अगर राइटिंग के अंदर उपर नीचे है, तो भी काम चलेगा, हिंदी इंगलिस्ट का पेपर नहीं है, कि आपके पूरी राइटिंग पर ही ध्यान दिया जाएगा, अगर आपने कंटेंट सही लिखा है, तो कहा दि इस बच्चे के पूरे 56 में से 56 नमबर आयी हुए है, अगर आपने राइटिंग पर बात करेंगे, तो देखे, बहुत जद अच्छी राइटिंग तो नहीं है, यह देखे, राइटिंग अच्छी नहीं है, लिखने का तरीका एकडम सही है, पूरा एकडम पॉेंट लगा क कि जितने भी जो चीजे मेंशन करनी थी डाइग्राम को एकदम अच्छे से बना करके ये डाइग्राम बनाया है इसने इसको पूरा एक्स्प्लेंड किया है बहुत ज़्यादा अच्छी राइटिंग तो नहीं है लेकिन गलतिया नहीं कि तो फिर से उसी कोपी पर आते हैं गलतिया नहीं करनी है राइटिंग में थोड़ी बहुत दिक्कत है कोई चलेगा कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है बस इतना ध्यान रखिएगा कि लिखा हुआ मेटीरियल बिल्कुल सही होना चाहिए इसके बाद में पांचवा प्रशन आया है इसने मेंशन किया है आप पांचवा प्रशन है और यहां प्रशन नहीं लिखना है आपको पूरा प्रशन लिखने वाली गलतिया बिल्कुल मत कर देना सिरफ डारेक्ट एकदम उत्तर लगाया question number 5 उसका answer और start कर दीजेगा अब देखिए numerical को solve किया गया है सर एक दम श्यांदार गेप देकर के last के अंदर numerical के अंदर क्या किया गया है यह देखिए यहां पर मात्रक लगाया गया है बिलकुई छोड़ा नहीं गया है कोई जो extra चीजे हैं और यह भी देखिएगा अगर गलती हुई है तो एक तुम बहुत प्यार से इसको cut करना है इस तरीके से ऐसा नहीं है कि सारे जज़बाद बह जाए और गलती का ऐसे कतल ही कर दो आप ऐस तरीके से यू नहीं काटना है सर यह वाले अखाम बिलकुल मत कर दीशेगा कतल कर दिया है ना गलती का एक्जामिनर आपके कोपी का कतल कर देगा सर बहुत प्यार से अगर यह लाइन गलत है तो आप इस तरीके से गलत कर दीजेगा examiner समझ जाएगा कि हम बच्चे से थोड़ी mistake हुई है आगे देखें numerical को एक दम दो तीन पेज में लेकर के गई है फिर जाकर cancer आया है और examiner ने अगर आप चेक करने वाली बात पर ध्यान दोगे न इस पूरे पेज को देखिएगा अगर बच्चे ने पहले से starting में सही है तो examiner का एक feel आया है इस पूरे पेज पर यहां पर सिर्फ एक good लगाया है अगर इस से पहले वाले पेज की बात करो कि यहां पर दो जगए good था लेकिन examiner को feel आ जाता है कि copy में सही चल रहा है इसलिए तो कहते हैं कि आप starting में बिल्कुल सही वाले questions जो आपको अच्छे से तैयार है वो पहले कीजिए मैं आपको तरीके भी बताऊंगा इसी वीडियो में बने रही है कि आपको copy attempt कैसे करनी है इस पर भी अपन बात करेंगे यहाँ देखे चटे प्रशन को अब हैं प्रशन होगा कि electric परिपतों में carbon प्रतिरोद के लेने के क्या कारण है अगर जो कारण थे उसमें बच्चे ने यहाँ तक mention किया फिर नई line से एक line छोड़ करके पहला कारण लिखा है एक line छोड़ करके फिर दूसरा लिखा है फिर से line छोड़ी तीसरा फिर line छोड़ करके चोथा इस तरीके से बच्चे ने attempt किया है paper को attempt करने का तरीका आना चाहिए आप कितना सारा लिख रहे हो यह माईने नहीं रखता आपने जो लिखा है वो सही है और examiner उसको पढ़ पा रहा है, समझ पा रहा है वो सबसे main चीज है यहाँ देखिए बच्चे ने एकदम proper diagram बनाया है सर थोड़ा बहुत यहाँ पर इसने अगर आपकी copy में पीछे का material सही किया हुआ है न तो सर यहाँ देखिए आप examiner छोटी मोटी गलतियों को क्या कर देता है बक्स भी देता है सर यहाँ जैसे बच्चे ने scale का यूज नहीं किया हाग pencil से बिना scale के ही diagram बना दिया लेकिन examiner ने इस बात को ignore कर दिया, यह कोई दिक्कत नहीं है दिखिए यहाँ तक बच्चे का एक्तम बिल्कुल सही था अब optics, optics related दो तिन diagram आपको paper में देखने को मिलेंगे तो ध्यान यह रखेगे optics के diagram में इधर से अगर किरन आ रही है तो सर यहाँ पर arrow लगाना इसको आप तित किरन शो करना इधर किरन अगर जा रही है तो सर इधर भी arrow लगाना arrow लगाओगे, तभी वो सही माना जाएगा सर arrow लगा करके और यह देखिए इसको परावर्तित किरन बताना यह जो आपने दरपन लिया है वो आउतल दरपन है यह मुख्या अक्ष है यहाँ पर C है, यहाँ F है यह angle है, इनको दिखाना सर यह सबसे अच्छा तरीका है diagram जो बना रहे होना सर वो एकदम बिल्कुल सही होना चाहिए अगर आप इस बच्चे को देखोगे, यह देखिएगा एकदम शानदार जो भी चीजे extra है, वो इधर एक line लगा करके फिर यहाँ पर mention की गई, यह कि द्वारक छोटा है, थिटा बहुत छोटा है तो sin 2 थिटा है वो 2 थिटा के equal हो जाएगा एक एक चीज मेंशन की गई है बेटा दो page में इस का answer लेकर की आया है सिर्फ 1.5 ही नंबर का था page भले थोड़े से ज़्यादा चले गए है लेकिन लिखा प्रॉपर है examiner देखिए सर, चेक करेगा न उसमें examiner ने देखिए, यहाँ पर diagram देखा है diagram के बाद में सर देखना है examiner ने कहां good लगाया है इस पूरी page में सिर्फ एक जगा टिक मार्क किया है अगले page में कहीं टिक मार्क नहीं किया सुर्फ लास्ट के अंदर टिक मार्क किया है examiner को पता चल चुका है कि बच्चे ने starting वाले question सही किया इसका मतलब यहाँ भी सही चल रहा है सब कुछ आगे देखो बैटा फिर sen numerical माना तुल्य फोकस दूरी F है माना गया है फिर लिखा है कि जो दे रखा है हमें फिर formula लगाया है क्योंकि यह formula होता है फिर इसमें amounts put करके यहां तक answer तक गया है और वहाँ भी मातरक का यूज लिया है बच्चे ने मातरक लिखे है तब ही जाकर कि यह सही माना जाएगा जब आपके उत्तर सही है ना सर तो थोड़ी बहुत गलतियां भी देखिए बच्चे ने यहां पर गलती की होगी एक्जामिनर ने ध्यान नहीं दिया कि बच्चा कर तो सही रहा है लास्ट के अंदर लगाया उसने एकदम की सही है और नमबर दे दिये आगे देखो अब है ये वाला खेल ये दस्वाँ प्रशन है अब दस्वे में दो तिन चीज़ पूछ रखी होगी तो एक्जामिनर ने पूरा पहले इस समीकरन के लिए देखिए आदा नमबर दिया है फिर इस वाले के लिए देखिए इस निवारिकल के लिए देहली तरंग देदर ये ग्यात करनी थी पहले फॉर्मला लिखा है इधर ह का मान इलेक्ट्रोन के द्रवयमान का मान आवेश का मान फिर वो सारा पुट करके यहां पर अमाउंट स्वाइन किया है और फिर लिखा है यहीं पर नहीं छोड़ा आता है सोव वर्ट के जब इलेक्ट्रोन को सोव वर्ट दे रहे हैं तो उसे रिलेटर डी ब्रॉगली तरंग देदर है कितनी होगी एक कॉइंट दो दो साथ एंग स्ट्रूंग होगी तरीका तो सरी यही है यह देखे बहुत शानदार अब यहां पर एक छोटे से मान में बच्चे से गलती हुई है ठीक है तो वो भी एक्जामिनर ने उसको कोई दिक्कत नहीं है बच्चे को प्रॉपर नंबर दिया है यहां देखे अगर नाबिकिये बलके बिलाक्षनिक गुन पूछ रगे है बच्चे ने हाँ पर तीन गुन लिखे है तो तीनों के अंदर आदादा नंबर एक्जामिनर ने दिया है छोड़ना नहीं है सर जो भी चीज आप से पूछ ली जाए न वो आपको एकदम पूरी लिखनी है सर कहीं दिक्कत नहीं आने चाहिए डाइगराम अच्छे से बनाने है सारनी ये तो देखे टॉपिक हट चुका है लोजिक गेट का है पिछले साल था ये देखो डाइगराम बच्चे ने कितना अच्छे से करोगे ना डाइगराम वाले चो चीजे है ना सर उनको बहुत ध्यान से बनाना है डाइगराम के अंदर सिधा ऐसे नहीं कि पैंसल से सिधा बना दिया है स्कैल वगेरा यूज में लेने है सर तभी डाइगराम शांदार बनेगा अब देखिए ये है एक ग्राफ है द्रवेमान संख्या और प्रती नुक्लियोन बन्धा नूरजा बहुत सधार्ण सा ग्राफ बनाया है बच्चे ने और एक्जामिना ने इसको पूरे नंबर दिये है क्यों? क्योंकि गल्दिया कहीं नहीं है अब इस डाइग्राम में थोड़ी से दिक्कत आई लेकिन बच्चे ने अच्छा रफ वर्क जो भी आता है उसको कट करना है बिलकुल रफ वर्क जहां भी आ रहा है उसको कट जरूर करना है अब देखिए बच्चे ने दूसरी कॉपी भी ली है यह है पुर्क पुस्ति का इसे बच्चा ने एक कॉपी और ली है यह इसकी भर गई थी मिल जाएगी सर अब देखना इसमें सबसे पहले लिखा है सुक्षम दर्शी है क्या फिर इसकी सरंचना एक इक चीज का पता चल रहा है सर इसके सामने से लिखना स्टार्ट नहीं या नीचे वाली लाइन में से लिखना स्टार्ट किया फिर किरना लेक यह उप्टिक्स का डाइग्राम है हर जगह पर अगर वस्तु यहां रखी गई है वस्तु को नाम दिये है ए बी यहां से एरो लगाए है सर फिर इधर भी एरो लगाए है सर यहां पर इमेज बनी होगी फिर एक और इमेज बनी है सर वो यहां जाकर के बनी है हर एक चीज को मेंशन किया है दूरियों को मेंशन किया है फोकस दूरी को मेंशन किया है सारे points लिखे हैं तो सर आपको number मिलना लाज़मी है number नहीं कटेंगे सर आपके अब देखे यहाँ पर जिसे diagram जो है diagram के एक छोटा सा हिसा यहाँ पर बना कर यह बताया गया है कि 10th एटा का यह amount हमने क्यों लिया है यह लिखने का तरीका होता है चितरा नुसार इससे examiner थोड़ा impress होता है कि वाह बच्चे ने लिखा वहत श्यांदार है जितना अच्छा लिखोगे उतना ही आप लोगों का फाइदा है यह देखे यहाँ पर पूरा एकदम आवर्दन चमता को लास्ट तक ड्राइव करके फर्मुला फिर छोड़ा है और यह भी बताया है कि यह रिवनात्मक्ची ने किसे दर्शा रहा है बच्चे को पूरे चार नंबर मिल गई दिस्ट कारी वाले क्रिश्टन है दिस्ट कारी के बारे में बताया है पहले फिर सर यहाँ पर अर्द तरंग जिस्ट कारी का डाइग्राम बनाया है फिर उसकी कार्या परनाली बताई है थ्योरी लिखनी पड़ेगी निवेरिकल यह जो डेरिवेशन वाले टॉपिक होते है फिर उसमें तरंग चितर बनाया है इस तरीके से बच्चे को पूरे नमबर मिले है अब हम बात कर लेते हैं एक इंग्लिश मीडियम की टॉपर्स बच्चे की शीट यह देखिए बच्चे ने हर एक चीज को यहाँ ओप्शन लिखा है बच्चे ने कि ओप्शन देख कौन सा आया है इसका अ है फिर अ जो पेपर के अंदर ओप्शन है वो भी लिखा है बच्चे ने ने एक दम एक इक चीज को यहाँ पर मेंटेन किया है सर अगर यहाँ पर ग्राफ ये वाला सही है तो इसने ग्राफ बनाया है कौपी देखिए सर्ड कितनी शानदार है दूसरा प्रशन स्टार्ट किया है, दूसरे का पहला दूसरा बीच में एक एक लाइन छोड़ रहे हैं सर एक एक लाइन छोड़ करके लिखा है, डेरिवेशन है तो सर पूरा अब यहां पर के क्या चीज है ये भी मैंशन किया है, V का जो मान आया है वो वॉल्ट में है कि राइटिंग सही होगी आपका कंटेंट सही होगा सर आपके नंबर कटी नहीं सकते कितने शांदार कॉपी है अगर आप लोगों को यह कॉपी चाहिए तो बच्चा कोई प्रॉब्लम नहीं है आप लोग पुशे टेलीग्राम पर या फिर वाटसप कर सकते हो मां आपको यह शीट जो है इनकी PDF भी प्रोवाइड कर दूँगा बहुत अच्छे है बटा यह देखिए एक एक चीज प्रॉपर बना रखी है यहां पर हर एक चीज को निया नुट क्रिशन आ रहा है तो उसका पता भी चल रहा है ग्राफ भी देखिए कितना प्यारा ग्राफ है डाइग मैगनिफिकेशन अलग से हेडिंग लगाई है मैगनिफिकेशन का माउंट निकाला है यह देखिए लास्ट किस्टिन पूरा एक तम इधर से जो वेव जो आ रही है वो दिखाई है जो आपको आउटपुट मिला है वो बाहर बनाया है सर वरकिंग पूरी दिखाई है फिर यहां पर देखना डाइगराम बनाए है सर कितना शांदार है अगर कोई क्यूस्टन रहे भी किया था चोता जैसे इसने पैलेट नहीं किया हुआ तो वो बाद में अब कर दिया सर यह करने का तरीका यही है यह देखना डाइगराम कितना शांदार तो सर ये तरीका था कि आपको answer attempt कैसे करने है अब कुछ और चीजे हैं जो ध्यान रखनी है जैसे कि पहला प्रशन है वेटा आपका जो पहला प्रशन है आपने इस तरीके से पहले की heading लगाई है फिर यहां से लिखना यह है first का first होने के बार ने answer पूरा हो गया तो एक दो line शोड़ करके यहां पर दूसरा फिर यहां पर तीसरा इस तरीके से आपको 16 तक चलना है अब आपको पहले प्रशन का 16 के 16 है ना वो एक साथ करने है ऐसा नहीं है पांच यहां कर दिये बाकी कुछ चार बाद में कर रहे हो कुछ बाद में कर रहे हो ऐसा बिल्कुल नहीं करने है सारे के सारे 16 एक साथ होने चाहिए दूसरे प्रशन में जितने भी हरिकत सान वो सारे एक साथ करने है तीसरे प्रशन के सारे के सारे एक साथ करने हैं यहाँ पर आपका section A complete हो जाएगा फिर जब आप section B start करते हो तो try ये करना सर section B को एक साथ ही पूरा करो नहीं भी कर पाते हो कोई problem नहीं है लेकिन अगर एक साथ करोगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा जहाँ पर आपने section D start कर लिया है section D start कर लिया तो उसको पूरा करना सर 19 और 20 प्रशन दोनों करना 19 हो गया फिर 20 हो गया इसके बार में भले आप section A करने के बार में section D भी कर सकते हो वो problem नहीं है लेकिन आगे-पिछे अगर हो भी जाए जैसे question number 4 से 20 तक अगर कोई आगे-पिछे हो रहा है तो कोई problem भी नहीं है वैसे तो लेकिन पहला दूसरा और तीसरा यह एक साथ करना सर ठीके पहले के सारे के सारे एक साथ दूसरे के सारे एक साथ तीसरे के भी सारे एक साथ होने चाहिए तभी आपको copy के इंदर दम नजर आएगा किस copy में कुछ तो है अब बात करते हैं बच्चो कि important question की जो वीडियो है वो मैंने upload कर रखी है YouTube चैनल पर अब वो सारी question सा ट्यार करके जाहिएगा exam में इसके अलावा अगर आपको chapter wise Hindi और English medium दोनों में चोटे questions की PDF चाहिए तो आप लोग मुझे whatsapp कर सकते हो मैं आपको send कर दूँगा इसके अलावा मैं try कर रहा हूँ numerical के वीडियो की भी promise नहीं कर रहा हूँ लेकिन मैं पूरा try करूँगा कि आप लोगों के लिए एक वीडियो numerical पर भी लेकर कर के आऊँए तो ठीक है बच्चो जिन बच्चो ने YouTube चैनल को subscribe नहीं किया है वो YouTube चैनल को subscribe कर लीजेगा subscribe कर लीजेगा और जिन बच्चो ने telegram channel join नहीं कर रखा है वो telegram channel जरूर join किजिएगा वहाँ पर आपको content मिलेगा सरो ठीक है बच्चो आज के इस वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए goodbye, take care